नमस्का अदर्शकों, Grand ACN News की खास पेशकरस एक मुलाकात में एक बार फिर से आप सभी का स्वागत है एक मुलाकात का एकरम के ताहत हम काफी शक्सितों से आपको रूबरू करा चुके हैं और आज इस वक्त हमारे साथ स्टूडियों में जो शक्सित मौझूद है वो किसी परिचय की महताज भी नहीं है मैं बात कर रही हूँ संजय दानी जी की ये पूरो पार्शद रह चुके हैं और भाजपा की कदवार शक्सियों में शुमार होने के बाद इन्हें हाल ही में नगरी निकाय प्रकोष्ट के प्रदेश सयोजक से नियुक्ति किया गया है और ये नियुक्ति के बाद इन्होंने काफी सक्रीटा दिखाई है और लगातार पार्टी के साथ रह करके रह नीतियां भी तयार कर रहा है तो कुछ सवालात ऐसे हैं जिनके जवाब हैं इन से जानेंगे और सबसे पहले हम इनका स्वागत करते हैं सबसे पहले मैं आपको बढ़ाय देना चाहूंगी आप से सयोजक नियुक्ति किये गये हैं और ये नियुक्ति होने के बाद में आपने आपको कैसा लगा जो इस विश्वास आप पर जताए गया कई निकायों में भारती जनता पार्टी काबिज नहीं है देखा जा रहा है कि कांगरेस की सरकार वहाँ पर बनी हुए कांगरेस काबिज है भावी रन नीती क्या रहेगी निकायों में प्रदेश इस तर पर काबिज करने के लिए देखे ऐसा होता है जब नगरी निकाय का जो काम है वो सीधा जनता से जुड़ा हुआ है वहाँ के जितनी मूल भूस सविधा है सीधा जनता के सीधा जुड़ा जुड़ा रखती है निश्चित रूप से ऐसे कई योजना है चाहे केंदर परवर्तित योजना है चाहे राज परवर्तित योजना है और कई ऐसी योजना लागव होती जो सीधे रूप से जनता को उनको लाब नहीं मिल पाता इन सब जो जितने जो चौदा नगर निगम हैं हमारे चम्वालिस नगर पालिकां हैं नगर पंचायत हैं जा जाके हमारे पार्शद हैं उनके माध्यम से जो राशी केंद सरकार जो देती जैसे तेरवे वित्ता है उकका पैसा आता है विकास कारियों के लिए चोदे वित्ता है विकास कारियों के लिए और पंद्रे वित्ता है उकका पैसा आता है उन विकास कारियों की जो राशी तो उन सब का चिन्नित करना उसको लेके हम अपने एक रिपोर्ट त्यार करेंगे और उसकी आदार पे जनता के सामने बताएंगे कि भई यह जो आपको सुविदा मिलनी थी वो नहीं मिल पाई और उसको लेके जनता के पीसमें कुना एक हम विस्वास साबीत करेंगे और आने प्रदेश के जितने भी निकाएं हैं अक्सर समविदा करमचारियों को उपेख्षा के शिकार होते देखा जाता है और ऐसा समविदा करमयों का कई जगह अपने बैयानों में अपने बाईट्स में नहोंने कहा भी है कि वर्दुमान सरकार जो है उनकी मांगों को लेकर ज्य प्रणलटमाग को निश्ट्टी दूर्प से हम चाहते हैं प्रदेशसरकाना न जो वादा किया था जो उन्हों न अपने घोशना पत्र में में भी कहा था उन meals भें हमारी जो प्रवाइन हा इससे बंचीत किया जा रहा है और ये च्नावत में हमाला आरोप ये चुनावत को उ उनके साथ जो गलत हो रहा है या उनके जो अधिकार से उसको छीना जा रहा है उन अधिकार को दिनाए कि हमारी पूरी कोशिच रहेगी हमारी पार्टी की और ये मांग हम चाहे राजस्तर ही हो चाहे प्रदेस राश्टी स्थर हमारे प्रदेस नेतित और राश्टी स्थर की इतने नेता हैं, उनके सामने समक्ष रखे, हम उसके रननिती के तहट उसमें उनको अधिकार देने का पूरा प्रयास करेंगे। वेतन की यहां तक आप बात करेंगे। मात्र फर्वरी तक 73 कोड़ रुपए आया है वास्तिक आया है यह हमारा बजट बनता है ठीक है बजट अनुमानी तरसंचोदित होता है मगर उसकी कितनी सीमा है हमारे पीछले बार जो बजट महापौर जी ने बनाया था तो 722 कोड़ का बज़ट बन गया था आपकी वास्त आय कम हैं अमात्र 100 कोड़ की आया है आपने बजट बना लिया और तो उसके बाद आपने अभी ठेका किया सभाई का ठेका लगबाग 36 कोड़ का ठेका किया आप बताईए आपकी आय नहीं है आप कर्मचारी को वेतन कैसे देंगा अभी कर्मचारी को वेतन को ल मिल रहा है तो इसके लिए आपके क्या सोच रहे हैं क्या कुन सी योजना है आपके तो कहीं निकर मैं समझता हूँ यह प्रशाषन की घल्ती है और नगर निगम आई जो मैं सुना हूँ कि बहुत उर्जावान है एनरेटिक है मगर उसकी योजना धरातल पर कहीं दिख रही मुझे तो यह कहीं निकर आपकी प्रशाषनी चमता का अभाव आप में दिख रहा है तो सर यह तो मुद्धा था भिलाई निगम का हम आपी नौ निर्मीत रिसारी नगर निगम को लेकर के भी आपसे कुछ सवालात करना चाहते हैं वो यह की हाल ही में सफाई को लेकर के व हुआ और इसके लिए भाजपा जो है जो कि आवाज उठाई थी पहल की थी चुपी भी साधे हुए कारण के है सर ने चुपी तो नहीं साधे हुए भाजपा ने अपना जो काम करना तो किया है जहां तक जिस ठेकेदार की आप बात करें वो पीविमन का नाम मैं जानता हू पीवी रानमान जो एजनसी के नाम से वो काम कर रहा है मैं आपके माद्यम से शाइंजी पूछना चाहता हूँ कि भाई आप एक ठेकेदार को कि इतना लायक कैसे समझगी वो ठेकेदार भिलाई नगन निगम में भी काम करता है वही ठेकेदार रिसारी नगन निगम का भी ठेकेदार राइघर का भी ठेकर रहता है धंतरी नगन निगम ने उसको ब्लैक लिस्ट किया काली सुची में दर्ज किया इसके पूरू में भिलाई नगन निगम की सामान सबाने भी ! मैं दरेक कालि सूची अहले कि और पीट बिञागों दो प्राशी सो त .... ह dadda कि जुम नहीं करता है और उसका लेसेंस अन चाहिए जाना भी आ है मैं पूछता हूँ ऐसी क्या है उस ठेकेदार के प्रती ये इनकी सानबूती सी कि उस ठेकेदार को ये दिये उसके पूरे बिलों का भुकतान किया उन्होंने आज वो करोड़ों रुपिया नगर निगम का ले चुका है उसके सब विरोध होने के बाजूद भी उसको आज नहीं आती निश्ची तरुब से जहां तक आप आफाई यार की बात कर रहे हैं तो आफाई यार देखिए ये एक शफ़त पत्र होता है कोई भी ठेकेदार निविदा में जब भाग लेता है उसके एक नियम कनुन बने है कि उसको पांस साल तक उसको काम नहीं देना है उसक नगरी नगर सिचाओ सचीव से सचायथ कि इसके सारी चीज़ों की पूरे तatsiay के साथ उसके बाद भी ठेकेदार निविदा भाग लेता है उसको काम मिलता है उससे कार करा जाता है अब ये कि siamo सीथी बनी कि कार में वहां पर हाई पे मुद्धा उठारी उस सारी नगर न चाहिए तो यहां थोड़ा विरोधा भास हो रहा है ये नगन बिलाई नगन पार्ण से उसको विमत किया हुआ हटा दिया तो और उसके खिलाब अफ़ईयर की जो मांग उठीster भाजबार्ण फार्ण उठाया जो संपत्ती कर लिया जाता है संपत्ती कर समयकियत उसका पैसा है और उसके खिलाब कड़ी कावाई होना चाहिए जिन जिन सभाई करमचारी को पैसा नहीं मिला उस ठेकेदार की संपत्ती को राजसात करे और उसके बाद उन करमचारी को पैसे को दिलाए उनको अनिश्ची द शाहिए और पानी वेवस्थ था और काफी मुद्दों को लेखर वहां पर चर्चा भी गई और गहमा गहमे का माहूल रहा शहर की सफाई वेवस्थ था और जो भी विभीने मोल भूत सुभधाय हैं जो मिलना चाहिए वाड़ वासियों को उसके लिए जो चर्चा वहां पर कोड़ का बज़ट था अभी इनोंने जो बज़ट लाए अभी जो 27 सीधा सीधा 10 कोड़ के उसमें बढ़त्री हो गई है 36 या 37 कोड़ का आपने बज़ट पेस किया है उसमें आप एक चीज़ देखेंगे कि अठरा माई 2022 को एक अधिस उन्चन जारी होती है राज सरकार के मध्यम से उसमें साफ साफ मेंचन लिखाता है कि आई के वित्ती अधिकार कितने हैं, महापोर परिशत के वित्ती अधिकार कितने हैं, आपका नगर नियुम की जो समन सबा उसके वित्ती अधिकार कितने हैं, उस वित्ती अधिकार से अगर एक रूपिया भी अगर ज्यादा होता है, तो हमको अधिकार नहीं है, अभी कल जो स तो आपने इसको कैसे बहुमत का इसका मतलब यह निए कि आपको नियम के विरुद आप चले आप ही ने कहा है कि भिलाई नगर निगम अधीनें उननिस चपन के आधार पर चलता है तो मैं यह निगम प्रशासन नहीं जानना चाहता हूँ कि भी जब दस कोड से जादा की है टिपर है रिक्षा है वो इतने कम दरों में दिया जा रहा है कि भई भी आप ठेकेदार को आप बोलिए हमारा यह मांग है ठेकेदार को बोले कि आप जब निविदा में ले रहे हैं निविदा को आपने एलवन आया है तो यह आपको अपने वैस्ता से कीजिए नभी पी है उसको आप दूसरे ब्लूड भी वाग में लगाईए इन जर्नल देखा गया कि लोगों को जैसी भी नहीं मिलती जंपर नहीं मिलता टिपर नहीं मिलता और आप ठेकेदार को लाप पहुंचा रहे हैं अचना कम राशी है कहीं 50 रुपए है कहीं 5000 रुपए है आप उस तो उसका देड़ देल लाप रुपए वो लोग चार्ज करते हैं और आप उस ठेकेदार को लाप पहुंचाने की नियस से कहीं निकें उसको निसस्तितर नगर निगम के पूरे संसाधन का उसको दें अपलत कराने कोशिश कर रहे हैं कहीं न कहीं मिली भगत क्यों से पाजी बिस पर देखी जारी हैं जी देखिए जहां बहुत अच्छा मुद्धा आपने उठाया है अभी कुछ दिन समाचर पत्रों में मैंने पढ़ा है कि नगर निगम बिलाइस पास सेंद के छेतर में एक शिविर लगा के वो निमेती करन के जिन को कराना उसके लिए उन निमेती करन उसी मकानों का होता है जो आपके स्वामित में हैं जबकर नगर निगम के स्वामित में है ही नहीं वो मकान तो आप निमेती करन की सदार पर ले रहे हैं आप बिल्डिंग परमिशन वहाँ जारी नहीं कर सकते आप वहाँ बी सी सी दे नहीं सकते उसका एक उधर तो अभी तक वो पूरा स्वामीत में शायद नहीं आया है, वो सेम चीज आपने विलाइस पास सेंद के लोगों को शीविर लगा के बैड़े की, यह कहीं नहीं कहीं, मैं उझे एक तुगलकी नर्ने लगता है, और अगर करना ही है, तो आप विलाइस पास सेंद के साथ बैठ करन के मादन से हजार रुपया, लाख रुपया मांगोगे, तो कोई दे नहीं पाएगा, और सबसे बड़ा सवाल यहीं उठता है, मैं फिर उसके दोबारा रिपीट करूँगा, कि आपके सौमित की वो जगे ही नहीं, तो आपने जब मेरे मेरी प्रापरटी नहीं है, मेरी संपत्ती नहीं है, तो आप निमेती करन की सदार पे ले रहे हैं, यह मेरा कुश्चन नगर निकम प्रसरशन के आयुक से है, लेकिन बेश्पी प्रबंधन भी इस पे चुपी साधे रहता है, यह कारण क्या हो सकता है? बेश्पी प्रबंधन का तो ऐसा है, शाहिन जी अब वो सब यह बात थोड़ा से राजनिति हो जाएगी, बेश्पी प्रबंधन तो ऐसे बहुत सारे राजनिति का शिकार हो गई है, बेश्पी प्रबंधन कुछ उसमें बोलने जाएंगे तो चाहे वो कांग्रेस हो, मदमुद्दा है, हम विलाई नगर निगम को उसको निमिति करन करने का अधिकार ही नहीं है, जब वो आपके सामित की जगे नहीं है, आपका मालिकाना हकी नहीं है तो पहले आपने निगर निगम में उसको शामिल की जब पूरे टाउंशिप को उसके बाद निमिति करन की बात आएंगी और इसके बाद भवन अनुग्या और पुर्णता प्रमान पत्र की बाते आएंगी और इसको कम से जंता के हित में हम क्या कर सकते हैं इसमें नगर निगम को पहल करनी चाहिए तो ये थे हमारे साथ कद्दावार शक्सियत वो में शुमार संजाइदाने जी हाँ अभी हाल ही में नगरी निकाय प्रकोस्ट के सह सैयों जग वोने युगति किये गए हैं हमसे उन्होंने काफी चर्चा की शहर की वस्था को लेकर साफ सफाई हो नीमिती करण हो या फिर समीदा करमचारियों की मांग इन सब को लेकर हम से चर्चा की और काफी सवालों की जवाब उन्होंने काफी बेबाकी से भी दिये तो लगातार हमारे साथ बने रहिए और देखती रहिए Grand ECN News नमस्कार